Hi guys, welcome to my channel educationphile. और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Tools of Evaluation की मूल्यांकन के अलग अलग टूल्स क्या हैं। तो ये पर्टिकुलर टॉपिक है b.ed के Assessment for Learning में। तो जल्दी से देखते हैं कौन कौन से टूल्स हैं जिसके जरिए हम इवेलुएट कर सकते हैं किसी भी लर्निंग सेटिंग में। ठीक है, तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Observation के बारे में, Interview के बारे में, Questionnaire के बारे में, रेटिंग स्केल्स के बारे में, Checklist के बारे में और Cumulative Record के बारे में। तो बहुत सिंपल टॉपिक है और एक ही वीडियो में हम सब कुछ डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, सबसे पहले आते हैं Observation, निगरानी या अवलोकन। तो Observation बेसिकली है क्या? ये एक एक्ट है, काम है जिसमें किसी को देखा जाता है या किसी चीज़ को केयरफुली ऑब्जर्व किया जाता है, उसकी निगरानी की जाती है कि किस तरह से चीज़ें हो रही हैं। लर्निंग सेटिंग में हम क्यों करते हैं Observation? हम इसलिए करते हैं ताकि बच्चों को या स्टूडेंट्स को अच्छे से एसेस किया जा सके, उनका आकलन या मूल्यांकन किया जा सके कि पर्टिकुलर स्किल्स में बच्चे कैसे हैं या ओवरऑल क्लास में बच्चों का व्यवहार कैसा है, उनका बिहेवियर कैसा है। ठीक है, Observation के लिए हमारी इंद्रियां, हमारे सेंसेस जरूरी हैं। हम देख के करते हैं Observation या सुन के करते हैं, या दोनों चीज़ इन्वॉल्व होती हैं। तो Observation इसलिए की जाती है ताकि बच्चों के बिहेवियर्स को स्टडी किया जा सके, उनको अच्छे से इवेलुएट किया जा सके कि उनकी बिहेवियरल स्किल या उनका व्यवहार कैसा है। ठीक है, बेसिकली ये क्या है, क्वालिटेटिव टेक्निक है। सपोज कोई प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और उसमें हमने बच्चों को कोई चीज़ सिखाई है और बच्चे बच्चे कितनी अच्छी तरीके से उसको कर रहे हैं, उसके लिए हम बच्चों को ऑब्जर्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑब्जर्व करते टाइम टीचर को पार्शियल नहीं होना चाहिए, बायस नहीं होना चाहिए किसी एक, एक पक्ष की तरफ। और Observation की इफेक्टिवनेस कब बढ़ती है, कब सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होता है Observation? जब एक टीचर में ऐसी स्किल्स होती हैं। और सिंपल सी बात है, जिसको ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा वो ज़्यादा अच्छे तरीके से बच्चों को ऑब्जर्व कर पाएगा कि बच्चों में कौन सी स्किल है, कौन सी स्किल्स नहीं है और बच्चे ओवरऑल कैसे काम कर रहे हैं। ठीक है, तो सिंपल सा है Observation. तो टाइप्स कितनी है Observation की? तो ये है फॉलोइंग टाइप्स। पहला है कंट्रोल्ड Observation। तो कंट्रोल्ड Observation का मतलब है ये एक क्लोज्ड या कंट्रोल्ड स्पेस में किया जाता है। तो इसमें टीचर जगह और टाइम टीचर ही डिसाइड कर सकता है। टीचर ही डिसाइड करता है कि पासी, पार्टिसिपेंट कैसे होने चाहिए, प्रतिभागी कौन कौन से होंगे और कैसा सरकमस्टांस रहेगा, कैसी एनवायरनमेंट रहेगा। ठीक है, तो टीचर अपने अकॉर्डिंग बच्चों को ऑब्जर्व करेगा और रिकॉर्ड करेगा। चलो then है नेचुरलिस्टिक Observation। तो ये क्या सिंपल सी बात है कि स्पॉन्टेनियस या नेचुरल सेटिंग में बच्चों को ऑब्जर्व करना। Then है पार्टिसिपेंट Observation। तो इसमें क्या होता है, कोई एक्टिविटी होती है और टीचर उसमें खुद भी या ऑब्जर्वर उसमें खुद भी पार्टिसिपेंट बन जाता है और साथ के साथ बच्चों को ऑब्जर्व करता रहता है। ठीक है, ये बेसिकली क्या है, एक नेचुरल Observation का ही पार्ट है जिसमें थोड़ी मॉडिफिकेशंस हैं। ठीक है, इसको कहते हैं पार्टिसिपेंट Observation।
तो इसमें टीचर उनकी लाइफ के बारे में, उनके आइडियाज़ के बारे में, उनके थॉट्स के बारे में ज़्यादा अच्छे तरीके से ऑब्जर्व कर सकता है, ठीक है। चलो then है शेड्यूल्ड Observation. तो ये क्या है, रेगुलर टाइम पे होती रहती है, प्रॉपर शेड्यूल पे होता रहता है। जैसे होता नहीं है कि कई बार कि आज आपको एक्सटर्नल चेक करने आएंगे और क्लास में बहुत अच्छे से बैठे रहना, बहुत अच्छे से बिहेव करना, तो ये क्या है, शेड्यूल्ड Observation है, ठीक है। और ये टाइम टू टाइम होती रहती है। इनडायरेक्ट Observation क्या है, इनडायरेक्ट मतलब डायरेक्टली ऑब्जर्व नहीं करना, कैमरे की मदद से या रिकॉर्डेड वीडियो देख लेना और बच्चों को ऑब्जर्व कर लेना, ये आता है इनडायरेक्टली, इनडायरेक्ट Observation में। Then है इंटरनल और एक्सटर्नल Observation. तो इंटरनल सिंपल सी बात है कि सेम इंस्टीट्यूट के टीचर होंगे, सेम ऑब्जर्वर होंगे, वही हमें ऑब्जर्व करेंगे। एक्सटर्नल Observation कब होगी, जब बाहर से कोई, बाहर के इंस्टीट्यूट से कोई आए और हमें ऑब्जर्व करे। चलो then आते हैं Interview. तो Interview क्या है, साक्षात्कार। तो Interview होता है दो पर्सन के बीच में। Interview में होता क्या है, एक इंटरव्यूअर होता है या इन्वेस्टिगेटर होता है जो कि सवाल पूछता है, और एक होता है रिस्पोंडेंट या इंटरव्यू जो कि सवालों के जवाब देता है। Interview कितने तरह के हैं? Interview भी छह तरह के हैं। स्ट्रक्चर्ड Interview, इसमें प्री डिफाइंड क्वेश्चंस होते हैं और उनके आंसर्स भी एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड होंगे। फॉर्मल Interview क्या है, इसको कहते हैं प्री प्लान्ड Interview, जिसमें सभी चीज़ें पहले से ही डिसाइड कर दी गई हैं कि वेन्यू क्या होगा, टाइम क्या होगा, और बच्चे उसके लिए प्रॉपर ट्रेनिंग, तैयारी कर सकते हैं। इनफॉर्मल Interview क्या है कि स्पॉन्टेनियसली, स्पॉन्टेनियसली प्री प्लान्ड है, कभी भी बच्चों को बैठाया और उनसे Interview करने लगे कि अपनी प्रॉब्लम बताओ, अपनी चीज़ें बताओ कि क्या क्या कैसे वर्क हो रही है। तो ये क्या होता है, इनफॉर्मल Interview होता है। जैसे कई बार होता है ना कि टीचर आपके पास आता है और पूछता है कि कहीं दिक्कत तो नहीं है, फैमिली में सब कुछ ठीक है, that kind of thing. तो इन Interview के जरिए बच्चों की एकेडमिक स्किल्स भी चेक हो सकती हैं और बच्चों की जो सोशल स्किल्स हैं, उनके सेल्फ के बारे में चीज़ें, सभी चीज़ें एक टीचर एसेस कर सकता है। बेसिकली इवैल्यूएशन का मतलब क्या है, डाटा कलेक्शन, कि कौन-कौन से टूल्स हैं डाटा कलेक्ट करने के। ग्रुप Interview हो सकता है, ग्रुप में बैठा के बच्चों से पूछा जा सकता है और बच्चे अपने अपनी चीज़ें बता सकते हैं, ठीक है। आजकल क्या है, ऑनलाइन Interview है जो कि जूम के जरिए, गूगल मीट के जरिए बहुत ज़्यादा आजकल प्रचलन में है। Then है डिसिप्लिनरी Interview. तो ये तब होता है जब कोई स्टूडेंट डिसिप्लिन तोड़ता है और तो उनसे क्वेश्चन होते हैं कि क्या-क्या सर्कमस्टेंस है और आपने डिसिप्लिन क्यों तोड़ा। एडवांटेजेस क्या है, तो इंडिविजुअल से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने में हेल्प मिलती है, क्या-क्या चीज़ें उन्होंने सीखी हैं वो डायरेक्टली बता सकते हैं टीचर को, क्या प्रॉब्लम्स उन्हें फेस हो रही हैं, वो भी बता सकते हैं टीचर्स को। जो भी चीज़ें उन्होंने टेस्ट में लिखी हैं या फॉर्म्स में फिल करी हैं या जो भी चीज़ें वहाँ उन्होंने दी हैं, तो interview, interview के जरिए हम उन्हें चेक कर सकते हैं कि वो ठीक हैं या नहीं है, ठीक है। Interview टाइम टू टाइम होता रहता है ताकि बच्चों के बारे में और ज़्यादा अच्छे तरीके से हमें पता चल सके, ठीक है, और हम उन्हें और ज़्यादा अच्छे तरीके से एसेस कर सकें। चलो then आते हैं Questionnaire या प्रश्नावली। तो बेसिकली Questionnaire में होता क्या है, स्पेसिफिक सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, और उन्हें इसीलिए डिजाइन किया जाता है ताकि हमें एक स्पेसिफिक रेस्पॉन्स मिले हमारे स्टूडेंट से या पर्टिकुलर ऑडियंस से, ठीक है। लेकिन लर्निंग एनवायरनमेंट में तो हम स्टूडेंट से ही आंसर लेना चाहेंगे। तो क्वेश्चंस को ऐसे डिजाइन किया जाता है कि अभी हमें इंफॉर्मेशन मिले कि पर्टिकुलर बच्चों को कहाँ कहाँ प्रॉब्लम है, टीचर्स को वो कैसे देखते हैं, टीचर्स के बारे में वो अपनी राय दे सकते हैं क्वेश्चंस के थ्रू। जो भी उनसे क्वेश्चंस लिए गए हैं, होता है ना टीचर फीडबैक फॉर्म, तो उसमें क्या होता है, Questionnaire ही होते हैं, टीचर के बारे में अलग-अलग चीज़ें पूछी जाती हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, कैसी प्रैक्टिकल लैब्स हैं, कैसी लाइब्रेरी हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हो सकते हैं। क्लासेस कैसी चल रही हैं, टीचर अच्छे से हैं, टाइम पे क्लास चल रही है, तो बच्चा वो भी फील कर सकता है। एकेडमिक प्रॉब्लम्स ओवरऑल क्या है, तो सभी चीज़ें Questionnaire के जरिए या प्रश्नावली के जरिए पूछी जा सकती हैं। अब Questionnaire में होता क्या है, बहुत ज़्यादा डाटा या इन्फॉर्मेशन एक साथ मिल जाता है, लेस टाइम में मिल जाता है, क्योंकि हमें अलग-अलग बच्चों से Interview लेने की ज़रूरत नहीं है। सभी को एक फॉर्म पकड़ा सकते हैं या Questionnaire पकड़ा सकते हैं और बच्चे अपने अपने ऑप्शन उसमें फिल कर सकते हैं, ठीक है। Questionnaire के आजकल कौन कौन से मेथड है, फेस टू फेस, मतलब मैंने डायरेक्टली किसी बच्चे को Questionnaire दे दिया, ऑनलाइन में भेज सकता हूँ, आजकल तो यही मेथड ज़्यादा अप्लाई हो रहा है। ऑन पेपर कि पेपर पे ही पूछ लिया, ईमेल के जरिए भी Questionnaire पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलो ये है Questionnaire का एग्जाम्पल या प्रश्नावली का example. Suppose what is your Gender, तो कोई मेल है तो मेल कर देगा, कोई फीमेल तो फीमेल कर देगा। What is your age, under 25, under 35, under 45, तो जो भी है वो टिक कर देगा, ठीक है। For what subject are you assessing for, कि आपको किस सब्जेक्ट के लिए असेस किया जा रहा है, तो साइंस का है तो साइंस कर देगा। Then है in what area are you feeling, are you having difficulties, तो थ्योरी में तो थ्योरी कर देगा, प्रैक्टिकल में है तो प्रैक्टिकल कर देगा, ठीक है। और फिर अगर प्रैक्टिकल में है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, अगर थ्योरी में है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। तो ये है प्रश्नावली या Questionnaire, ठीक है, जिनमें हम, जिसमें हमने स्पेसिफिक क्वेश्चंस पूछे हैं और उनका स्पेसिफिक जवाब है, ठीक है। तो इनको अपनी लैंग्वेज में लिख लेना यार। चलो टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस क्या हैं, तो अनस्ट्रक्चर्ड या ओपन एंडेड क्वेश्चन हो सकते हैं। यहाँ पे हम क्वेश्चंस को ऐसे डिफाइन करते हैं कि हमें इन डेप्थ इंफॉर्मेशन मिले रिस्पोंडेंट की तरफ से, ठीक है, और ऑप्शन दिए जाते हैं, उसमें बच्चा फिर लिख सकता है जो भी उसकी दिक्कत है। फिर ये है open ended question. Open ended का मतलब है कि बच्चा कन्वर्जेंट थिंकिंग कर सकता है, जो भी उसके माइंड में आए वो लिख सकता है, ठीक है। देन देन है स्ट्रक्चर्ड, क्लोज एंडेड या डाइकोटोमस क्वेश्चंस। इसमें क्या है बेसिकली यस या नो होता है या कोई स्पेसिफिक रिप्लाई होता है, मतलब ये है क्लोज एंडेड, वहां पे एंड हो गया है और बच्चे को एक ही आंसर सेलेक्ट करना पड़ेगा, या तो यस या तो नो या कोई पर्टिकुलर, जैसे सेक्स पूछ लिया मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, तो वहां पे क्या है क्लोज एंडेड है, मतलब डाइवर्जेंट थिंकिंग वाले क्वेश्चन, ठीक है। देन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो इसमें क्या है मल्टीपल ऑप्शंस होंगे, जैसे कि गूगल फॉर्म होते हैं ना कि सेटिस्फाइड, समवॉट सेटिस्फाइड या अनसेटिस्फाइड, तो जो भी बच्चा फील कर रहा है उसको टिक मार देगा। एडवांटेजेस क्या हैं Questionnaire के? टाइम सेविंग है, एक साथ इंफॉर्मेशन मिल जाती है, लार्ज डाटा कलेक्ट हो जाता है थोड़े टाइम में, चीप है, सस्ता है, रिजल्ट्स को भी बहुत अच्छे से ईजिली एनालाइज किया जा सकता है और इवेल्युएट किया जा सकता है बहुत कम टाइम में, क्योंकि हमें बस टिक देखने हैं, है ना। बहुत ही ज़्यादा ईजी है, बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंस है रिस्पोंडेंट के लिए, मतलब वो जब चाहते हैं जब इसको फिल कर सकते हैं, कोई बाउंड्री से नहीं है Interview की तरह कि भाई अभी ही करना है। कई बार हम Questionnaire दे देते हैं ना और बच्चे उसको घर से भी फिल करके ला सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज ये है कि हो सकता है वैलिड ना हो, तो बच्चे इसमें भी चीट कर सकते हैं। कई बार होता है ना कि साथ वाले बच्चे ने क्या लिखा है टीचर के बारे में फीडबैक फॉर्म में कि तूने पाँच नंबर दिए हैं तो मैं भी पाँच दे देता हूँ, तूने छः दिए हैं तो मैं भी छः दे देता हूँ, है ना। तो ये क्या है, थोड़ा वैलिडिटी इसमें कम होती है अगर बच्चे छोटे हैं। बड़े बच्चे हैं then they can think and reply. कई बार जब ओपन एंडेड क्वेश्चंस होते हैं तो बच्चों को एग्जैक्टली नहीं पता रहता कि कितना ज़्यादा लिखना है, जो भी बॉक्स प्रोवाइड हुआ है, तो वो भी एक ड्रॉबैक ही है। और ये भी हो सकता है कि जो रिस्पोंडेंट है वो इतना ट्रूथफुल ना हो, कई बार क्वेश्चनिंग होती है तो बॉक्स प्रोवाइड होता है तो सोचता है वो क्या लिखूं, तो उसके मन में जो भी आता है वही लिख देता है, ठीक है। तो सच्चाई इसमें कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत हो सकता है कम हो, लेकिन वो डिपेंड करता है फिर बच्चों की एज के अकॉर्डिंग। चलो देन आते हैं रेटिंग स्केल्स पे। तो रेटिंग स्केल्स को इवेल्युएशन टूल की तरह इसलिए यूज किया जाता है ताकि हमें इंफॉर्मेशन मिल सके कि पर्टिकुलर टास्क, पर्टिकुलर टास्क में परफॉर्मेंस कैसी है, उनका स्किल लेवल कैसा है, ठीक है। टीचर्स के द्वारा ये इसलिए यूज किए जाते हैं ताकि हमें qualitative as well as quantitative data मिल सके बच्चों के थ्रू। टीचर्स के द्वारा रेटिंग स्केल्स को इसलिए भी यूज किया जाता है ताकि हम उनके बिहेवियर्स को रेट कर सकें, उनके स्किल्स को रेट कर सकें कि वो पुअर हैं, फेयर हैं, गुड हैं, एक्सीलेंट, उनमें स्किल्स है, बिहेवियर है। तो रेटिंग स्किल्स यही है। रेटिंग स्किल्स बच्चों के द्वारा भी सेल्फ असेसमेंट के लिए भी यूज हो सकते हैं कि मेरी खुद की परफॉर्मेंस कैसी है। कई बार बच्चे खुद भी असेस करते हैं ना कि यार मैंने इसमें पुअर परफॉर्म किया, मैंने इसमें फेयर हूँ, मैं इस पर्टिकुलर टास्क में गुड हूँ और इस पर्टिकुलर टास्क में एक्सीलेंट हूँ, तो बच्चे अपने आप को भी सेल्फ असेस कर सकते हैं, ठीक है, और अपने क्लासमेट्स की परफॉर्मेंस को भी रेटिंग दे सकते हैं। टीचर्स Rating scale को इसलिए यूज करते हैं ताकि वो ऑब्जर्वेशंस को रेट कर सकें, ठीक है, ईजी हो जाता है मतलब Rating scale से। चलो रेटिंग स्केल्स हो सकते हैं दो तरह के, ग्राफिकल Rating scale, तो पुअर है तो जीरो स्टार दे दिया, बिलो एवरेज है तो एक स्टार, एवरेज है तो दो स्टार दे दिए, एबव एवरेज है तो तीन स्टार दे दिए, बेस्ट है तो चार स्टार दे दिए और एक्सीलेंट है तो हमने फाइव स्टार दे दिए, ठीक है। न्यूमेरिकल Rating scale में क्या है, पुअर है तो वन दे दिया हमने, वीक है तो टू पॉइंट फाइव दे दिया यहाँ पे, एवरेज परफॉर्मेंस है तो तीन दे दिया, किसी की अच्छी परफॉर्मेंस है तो वहाँ पे हमने चार दे दिया, एक्सीलेंट परफॉर्मेंस है तो हमने पाँच दे दिया। सिंपली समझो Rating scale हम उसको रेट कर रहे हैं पर्टिकुलर क्राइटेरिया पे, ठीक है। जैसी परफॉर्मेंस है बच्चों की हम उसके अकॉर्डिंग उन्हें फिर रेटिंग दे देंगे, सो सिंपल। चलो एडवांटेजेस क्या हैं, तो बच्चों को सेल्फ असेस करने में, उनको फीडबैक देने में हेल्प करता है, रिजल्ट को एनालाइज करने में बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, मतलब रेटिंग फेयर है तो पता चल जाएगा कि अच्छा काम है, किसी की गुड है तो पता चल जाएगा कि गुड है। तो Rating scale बहुत ईजी है। टीचर्स के लिए बहुत अच्छा है कि बिहेवियर्स को, उनकी परफॉर्मेंस को ईजिली रेट किया जा सकता है। रेटिंग स्केल्स में क्या है, clearly defined and detailed statement है, ठीक है। पुअर है तो उसमें हम परफॉर्मेंस लिख सकते हैं कि ये ये परफॉर्मेंस है तो हम पुअर दे देंगे, और ये पर्टिकुलर परफॉर्मेंस है तो हम फेयर दे देंगे, और ये पर्टिकुलर परफॉर्मेंस है तो हम बच्चों को गुड दे देंगे, ठीक है। डिसएडवांटेजेस क्या है, rating scale may not provide exact source of problem. तो अगर बच्चों की कोई प्रॉब्लम है तो वो एग्जैक्टली हमें नहीं पता चल सकती है, ठीक है। उसके लिए डिफरेंट टाइप ऑफ टेस्ट है। और कई बार हो सकता है कि Rating scale में वो पर्टिकुलर ऑप्शन ना हो जो हम फिल करना चाहते हो। कई बार होता है ना कि यार ये तो एवरेज है, तो कई बार वो एवरेज वाला ऑप्शन नहीं होता कि सेटिस्फाइड या मोस्ट सेटिस्फाइड, तो आप सोचते हो कि सेटिस्फाइड ही कर दो, ठीक है। तो ये भी ड्रॉबैक है। चलो then आते हैं Checklist. तो Checklist क्या होती है, जांच सूची। तो ये इस तरह का टूल है जिसमें हम कोई काम हुआ है, कोई प्रोसेस हुई है, कोई प्रोसीजर्स हुए हैं, उनको चेक कर सकते हैं, ठीक है। कि सपोज वन टू टेन तक काउंटिंग याद करनी थी तो बच्चों को ये है तो हम टिक कर देंगे, ए बी सी डी याद है बच्चों को तो हम टिक कर देंगे, ठीक है। स्वर व्यंजन याद नहीं है तो हम यहाँ पे क्रॉस कर देंगे, तो हमें ईजिली पता चल जाएगा कि बच्चों की ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी है, ठीक है। और बेसिकली Checklist इसीलिए किया जाता है कि हम एक पाथवे या सीक्वेंस फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। Checklist क्यों यूज होती है कि कई बार हो सकता है जो हमारी ह्यूमन मेमोरी है वो उतनी रिलायबल ना हो कई बार, क्योंकि कई बार भूलने की हमें दिक्कत हो जाती है। कई बार चीज़ें अगर हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी में फीड नहीं है तो हम भूल जाते हैं, इसलिए हम Checklist बना लेते हैं कि हम चीज़ों को टाइम टू टाइम एसेस कर सकें कि क्या कंप्लीट हुआ है, क्या बाकी रह गया है। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में Checklist बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सपोज सेफ्टी गियर्स पहनने हैं तो स्टूडेंट के जरिए भी और टीचर के जरिए भी बच्चों को एसेस किया जा सकता है कि पर्टिकुलर बच्चा पर्टिकुलर चीज़ें कर रहा है लैब में या नहीं, या किसी एजुकेशनल सेटिंग में बच्चा सभी चीज़ें फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो हम पर्टिकुलर चीज़ों को टिक करते रहेंगे, अगर जो चीज़ नहीं है तो उसको हम क्रॉस कर देंगे कि ये चीज़ फॉलो नहीं है और इसको फॉलो करवाना है। Checklist सेल्फ इवेल्युएशन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। स्टूडेंट ये चेक कर सकते हैं कि उन्होंने पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव्स को कंप्लीट किया है या नहीं किया है। ठीक है, अगर किया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया है तो पहले उन ऑब्जेक्टिव्स को, उन उद्देश्य को कंप्लीट करना है। एडवांटेजेस क्या हैं? बहुत ही ज़्यादा ईजी टू यूज है, बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट हो सकते हैं। इन्फॉर्मेशन और जो भी चीज़ें सीक्वेंस में चल रही है उसको चेक कर सकते हैं कि हुई है या नहीं हुई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टास्क के लिए हम Checklist बना सकते हैं कि पर्टिकुलर चीज़ सबसे पहले हो गई हो। ठीक है, Checklist इसलिए भी बना सकते हैं कि बच्चों ने बेसिक टास्क को पूरा किया है या नहीं किया है। किया है तो बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ जाएंगे, नहीं किया है तो पहले वो करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, और टीचर और कोई भी इंस्ट्रक्टर बहुत अच्छे से चेक कर सकते हैं कि भाई कौन कौन सी चीज़ें रहेंगी, कौन कौन सी चीज़ें करनी है। चलो डिसएडवांटेजेस क्या हैं? टाइम कंज्यूमिंग है, है ना, एक्स्ट्रा काम है कि भाई ये भी चेक करना है कि काम हुआ है या नहीं हुआ है। लिमिटेड इन्फॉर्मेशन ही प्रोवाइड करता है। हमें ऑब्जेक्टिव्स की क्वांटिटी पता लगती है कि कौन कौन सा पूरा हुआ है या नहीं हुआ है, उसका कंटेंट के बारे में नहीं पता चलता कि ऑब्जेक्टिव में पर्टिकुलर कंटेंट क्या है। ठीक है, मतलब बहुत ही ज़्यादा डिटेल्ड नहीं, इसीलिए हम अलग अलग मेथड्स यूज करते हैं ताकि हम बच्चों को अच्छे से एसेस और इवेलुएट कर सकें। चलो then आते हैं Cumulative Record या संचित रिकॉर्ड के बारे में। तो Cumulative Record को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि इसमें वो रिकॉर्ड्स होते हैं जो कि अलग अलग टाइप के असेसमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम किसी लर्निंग प्रोसेस में या किसी पर्टिकुलर कोर्स में हासिल किए गए हैं। ठीक है, और इस रिकॉर्ड में कंप्रिहेंसिव या व्यापक मैनर में टाइम टू टाइम वो सभी चीज़ें इंक्लूड की गई हैं जिसके बारे में हमें पता चल सके कि बच्चा पर्टिकुलर चीज़ में किस तरह से बिहेव कर रहा है। इसी को कहते हैं Cumulative Record. ठीक है, Cumulative, Cumulative Record में बेसिकली होता क्या है, बच्चों की मेंटल, फिजिकल, सोशल और मोरल चीज़ों को, सभी चीज़ों को अच्छे से रिकॉर्ड किया जाता है और जो भी असेसमेंट होते हैं इनको लेके उन सभी के बारे में डिटेल्ड में, मतलब डिटेल में तो नहीं, ब्रीफ में लिखा रहता है Cumulative Record में। ठीक है, तो Cumulative Record को आर्थर जोन्स ने क्या कहा? A cumulative record is a permanent record of student which is kept up to date by the schools. ठीक है, ये कैसा रिकॉर्ड है? ये बच्चे के बारे में रिकॉर्ड है जिसको टाइम टू टाइम अपडेट करना होता है स्कूल के द्वारा। It is his educational history कि उसकी शैक्षणिक इतिहास है, शैक्षणिक हिस्ट्री है कि उसकी स्कूल अचीवमेंट क्या रही है, उसकी अटेंडेंस कैसी रही है, उसका Health कैसा है, उसने इस टेस्ट में कैसा स्कोर किया है और सिमिलर पर्टिनेंट डाटा। पर्टिनेंट का मतलब होता है उचित, ठीक है, मतलब इसी तरह के उचित डाटा उसमें है। तो ये होता है Cumulative Record. आप अपनी लैंग्वेज में अच्छे से डिफाइन कर देना। चलो टाइप्स, मतलब Cumulative Record में किस तरह की इंफॉर्मेशन होती है, तो पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है, मतलब उसका नाम, sex, father's name, admission number, date of birth, class, section. Environmental या बैकग्राउंड डाटा, मतलब उसकी फैमिली स्टेटस क्या है, उसका सोशो इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, कल्चरल स्टेटस क्या है, उसके नेबरहुड में कैसा एनवायरनमेंट है, ताकि ताकि हम बच्चों के बारे में अच्छे से पता लगा सकें और उसके अकॉर्डिंग बच्चों की जो लर्निंग गोल्स हैं और कैसे पढ़ाना है डिफरेंट सेटिंग के लिए बच्चों को, वो सभी कुछ डिसाइड कर सकें, ठीक है, उनकी एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए। उनका फिजिकल डाटा भी रिकॉर्ड कर सकते हैं कि उनका वेट क्या है, हाइट क्या है, इलनेस, मतलब अगर किसी बच्चे को सपोज करो डायबिटीज है तो क्या करना है इमरजेंसी सिचुएशन में, उसके बारे में लिख सकते हैं। फिजिकल डिसेबिलिटीज अगर किसी में है तो उसके बारे में लिख सकते हैं। साइकोलॉजिकल डाटा अगर किसी बच्चे को है, किसी बच्चे को पर्टिकुलर चीज़ से कि डर है या एंजाइटी है, तो उस तरह की सिचुएशंस और प्रॉब्लम्स के बारे में सभी डाटा होता है ताकि उसके अकॉर्डिंग सभी चीज़ें अरेंज की जा सकें। एजुकेशनल डाटा होता है, उनकी क्लास के बारे में, प्रीवियस स्कूलिंग कहाँ रही है, उनके मार्क्स, अटेंडेंस, सभी कुछ। करिकुलर डाटा मतलब <clears throat> को करिकुलर डाटा, एनसीसी, स्पोर्ट्स, एनएसएस या जो भी उनकी हॉबी है वो सभी कुछ। प्रिंसिपल या टीचर्स के रिमार्क क्या हैं पर्टिकुलर बच्चे के बारे में, उनका बिहेवियरल और मोरल डाटा भी होता है। तो जब ये सभी चीज़ें हैं एक बच्चे के बारे में, एक इंडिविजुअल के बारे में, तो अब इतना सब कुछ पढ़ लिया तो हमें आसानी से किसी भी बच्चे के बारे में डिटेल्ड एक ब्रीफ मिल जाता है कि भाई कैसे हमें उसे असेस करना है, कैसे हमें उसे इवेलुएट करना है और कि-, किस तरह से हमें अपने एजुकेशनल सेटिंग्स करनी है ताकि बच्चे को सबसे ज़्यादा पढ़ाया जाए। चलो एडवांटेजेस क्या है, तो ये एडवांटेजेस हैं कि सभी एस्पेक्ट स्टूडेंट के हैं इसमें, कंप्रेहेंसिव है, व्यापक है, करियर के लिए बहुत ही अच्छा है। मतलब जब बच्चा Cumulative Records को लेके जाएगा एम्प्लॉयर के पास तो आसानी से देख के पता लगा सकता है कि भाई बच्चे में क्या-क्या स्किल्स हैं। काउंसलर के लिए इजी हो जाता है, क्यों? ताकि काउंसलर बच्चे की हिस्ट्री के बारे में जान के उसकी फिजिकल, मेंटल और सोशल रिकॉर्ड्स को जान के उसी के अकॉर्डिंग बच्चे को गाइड कर सकता है। डिसएडवांटेजेस क्या हैं Cumulative Record की कि लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा है, बहुत ज़्यादा डाटा हो जाता है, टीचर्स को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है और सभी चीज़ों को रिकॉर्ड करना आसान नहीं है, तो टीचर के लिए ये काम इजी नहीं है। एक्स्ट्रा वर्क है टीचर्स के लिए, है ना, बिल्कुल है। डाटा मैनेजमेंट करना कई बार टीडीएस हो जाता है, मतलब थकावट वाला काम हो जाता है, लेबोरियस काम हो जाता है, क्योंकि सभी बच्चों का डाटा रखना उसके लिए अलग से चीज़ चाहिए, मतलब सभी क्लास में बच्चे हैं भाई, है ना, सभी का टाइम टू टाइम रिकॉर्ड रखना उतना ईजी टास्क नहीं है। तो ये है डिसएडवांटेजेस। तो इसी के साथ वीडियो हुआ खत्म। I hope आपको समझ में आया होगा and all the very best for exams.